Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं क्लास 6 का Social Studies का PT 1 का Question Paper. ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है अगर आप इस वीडियो को यूटिलाइज करते हैं अपने PT 1 एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। तो अभी जो आपका पीरियोडिक टेस्ट 1 एग्जाम होना है उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किए जाएंगे वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। ये जो Question Paper है आपका 40 मार्क्स का होने वाला है और इसमें जो टाइम आपको मिलेगा वन एंड हाफ आवर यानी 1.5 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। क्वेश्चन कुछ इस टाइप के आपके लिए फ्रेम किए जा सकते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर है, आप देख रहे हो, इसमें मैचिंग का एक क्वेश्चन दिया हुआ है और क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, मैच द फॉलोइंग। और ये क्वेश्चन आपका 4 मार्क्स के है जिसके अंदर ग्रुप 1 और ग्रुप 2 टाइप के आपके 2 कॉलम गिवन है। ग्रुप 1 में कुछ इन्फॉर्मेशन है, ग्रुप 2 में भी कुछ इन्फॉर्मेशन है। हमें क्या करना है, इनको मैचिंग करना है। जैसे स्टार है, अब ये स्टार किससे मैच करता है ये हमें यहाँ पे यहाँ पे उसे मैच करना है। उसी उसके बाद नेक्स्ट है मगध। मगध अब किससे बिलोंग करता है ये आपको मैच करना है। उसके बाद गारो हिल किस चीज से बिलोंग करता है वो आपको मैच करना है। और उसके बाद जो गोल्ड है वो किस चीज से बिलोंग करता है ये आपको मैच करना है। जैसे गोल्ड है वो कर्नाटका में पाया जाता है, ठीक है। अगर हम स्टार की बात करें तो सन को स्टार भी बोल दिया जाता है, ठीक है। इसी तरह से बाकी चीजें हैं, एक एक करके आपको इन सारी चीजों के बारे में ऐसे मैच करोगे। जब आप चारों मैचिंग बिल्कुल करेक्ट करोगे तब आपको 4 मार्क्स दे दिए जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड। सेकंड क्वेश्चन में आपको करेक्ट आंसर देना है। यहाँ पे एमसीक्यू नेचर का ही क्वेश्चन है, 3 क्वेश्चंस हैं और तीनों क्वेश्चन के 1 1 मार्क्स हैं, यानी कि आप ये कह सकते हो कि जितने भी करेक्ट आंसर दोगे उतने हैं आपको मार्क्स मिल जाएंगे। अगर तीनों करेक्ट आंसर दे दोगे तो आपको 3 मार्क्स मिल जाएंगे। तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर जो फर्स्ट पार्ट है इसका, इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है the planet known as the earth twin. Earth से ट्विन मिलता जुलता जो प्लानेट है, बिल्कुल ट्विन यानी कि अर्थ का जुड़वा आप कह सकते हो, इस टाइप का कौन सा प्लानेट है ये आपको चूज करना है। ऑप्शन आपको गिवन है वीनस, मार्स और मरकरी। जो आपको मैच करता हुआ बिल्कुल जो हमारा जो प्लानेट अर्थ है उसके जैसा मैच करता हुआ मिल रहा है उसको हमें यहाँ टिक कर देना है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन इसी के अंदर कि the value of the prime meridian is dash. Prime meridian की वैल्यू क्या है ये आपको चूज करना है, 90 डिग्री, 0 डिग्री या फिर 60 डिग्री। तो जो भी करेक्ट आंसर है ये आप चूज कर लेंगे और अपने आंसर में लिख देंगे। और उसके बाद नेक्स्ट है सी का थर्ड पार्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड का, जिसमें आपको पूछा गया है the word India, India comes from the river. अब इंडिया जो हमारी कंट्री का नेम है ये कौन से रिवर से ये नाम आया है ये आपको बताना है। तो आपके पास ऑप्शन ए में बोला जा रहा है गंगा रिवर, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है यमुना रिवर और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इंडस यानी कि सिंधु रिवर से ये नाम आया है। तो जो भी करेक्ट आंसर है उस पर आप इस तरह से टिक लगा देंगे। तो जो कि आपका ये पूरा कंप्लीट क्वेश्चन 3 मार्क्स का हो गया। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो ये भी क्वेश्चन है थर्ड, ये भी आपका 3 मार्क्स का है, जिसमें आपको ब्लैंक जो है ये हमें फिल करना है। और क्वेश्चन में मेंशन भी किया गया इस बात को कि फिल इन दी ब्लैंक्स। देखो इसका जो फर्स्ट स्टेटमेंट है इसमें आपको पूछा जा रहा है discovery of India book was written by dash. तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया ये जो बुक है इसे किसने लिखा है, उसके ऑथर का आपको नेम मेंशन करना है। तो हमारी कंट्री के जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने ये बुक लिखा है, उसका नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद जो सेकंड स्टेटमेंट है जिसमें आपको पूछा जा रहा है कि grasslands develop around dash dash year ago. तो ग्रासलैंड की अगर बात करें हमारे प्लानिट के ऊपर जो है एक नंबर ऑफ ईयर में कितने ईयर में ये डेवलप हुआ है उसे आपको यहाँ पे मेंशन करना है। और थर्ड स्टेटमेंट है आपके पास, पहले ब्लैंक गिवन है और नेक्स्ट पूछा जा रहा है is the coldest coldest celestial body to our earth. हमारी हमारी जो अर्थ, हमारा जो प्लानिट है उसके सबसे नियरेस्ट जो भी आपको लगता है जो कोल्डेस्ट सेलेस्टियल बॉडी है उस बॉडी का आपको नेम मेंशन करना है। यानी कि ये तो ज्योग्राफी का हो गया आपका, एक तरह से क्वेश्चन कह सकते हो, ये हिस्ट्री का हो गया और ये कुछ कुछ ज्योग्राफी का आप इसे कह सकते हो कि क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किया गया, यानी कि मिक्स टाइप से क्वेश्चन आपके लिए पूछा जा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर जिसमें आपको ट्रू फॉल्स के रूप में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्वेश्चन उस, इस टाइप से लिखा गया है कि राइट ट्रू और फॉल्स। अगर स्टेटमेंट ट्रू है तो आप यहाँ पे पूरी स्पेलिंग ट्रू लिख देंगे, अगर आपको लगता है नहीं स्टेटमेंट रॉन्ग है, फॉल्स है, तो आप पूरी कंप्लीट स्पेलिंग जो है इसे फॉल्स लिख देंगे। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग स्टेटमेंट रीड करते हैं। थ्री, थ्री मार्क्स का ये भी क्वेश्चन है। थ्री मार्क्स का मतलब ये हुआ कि आपको थ्री स्टेटमेंट दे दिए जाएंगे, जितने भी करेक्ट आंसर आप दोगे उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो इसका जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसे रीड करते हैं। Early people collect their food by hunting and gathering. कि पुराने टाइम की अगर बात करें, जो अर्ली टाइम की बात की जा रही है कि उस टाइम जो फूड वगैरह जो होता था लोग हंट करके, यानी कि जानवरों वगैरह को शिकार करके उनको मार करके और फूड को इकट्ठा करके रखते थे और इस तरह से वो खाना वाना खाया करते थे, ये आपको बताया जा रहा है। अगर स्टेटमेंट आपको करेक्ट लग रही है तो आप ट्रू लिख दोगे अपने आंसर में, रॉन्ग लग रहा है तो आप क्या करोगे, फॉल्स लिख दोगे। सेकंड स्टेटमेंट है उसके बाद Indian people practice all eight religious font in the world. कि हमारी कंट्री के बारे में जो लोग हैं उनके बारे में पूछा जा रहा है कि हम लोग क्या करते हैं, ऑल एट रिलीजियस फॉन्ट जो है लोग परफॉर्म करते हैं। ये आपसे जो पूछा जा रहा है, ये बताया जा रहा है, इसके अकॉर्डिंग आप ट्रू या फॉल्स स्टेटमेंट जो भी लगता है आप बता देंगे। और उसके बाद नेक्स्ट है थर्ड स्टेटमेंट जिसमें आपको बोला है प्रीजुडिस मीन्स जज अदर देन नेगेटिवली, यानी कि हमारी जो जो आपकी जो बुक में जो सिविक का जो टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग स्टेटमेंट दिया है। आपको करेक्ट स्टेटमेंट लगता है तो ट्रू लिख लोगे, अगर रॉन्ग स्टेटमेंट लगता है तो आप उसे फॉल्स लिख दोगे। तो यहाँ तक तो आपके आपके मैचिंग के क्वेश्चन थे, मैचिंग के बाद आपका फिल इन दी ब्लैंक था, फिल इन the true false के थे, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन अभी तक आपके आए। अब नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें आपको आंसर राइटिंग करनी होगी। अब ये जितने भी क्वेश्चन हैं सबके सब वन मार्क्स के हैं। वन मार्क्स का मतलब ये कि यानी या तो आप वन वर्ड में आप इसका आंसर लिख सकते हो या फिर वन सेंटेंस में भी आप इसका आंसर लिख दोगे। मैं तो आपको एडवाइस करूंगा कि आप वन सेंटेंस में आंसर लिखें। जैसे इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर क्वेश्चन नंबर फाइव का जो फर्स्ट पार्ट है इसमें आपसे पूछा जा रहा है who introduce Christianity in India. हमारी कंट्री के अंदर जो क्रिश्चियनिटी है इसे कौन लेके आए थे, उस पर्सन का आपको नेम मेंशन करना है। तो आप उस पर्सन का नेम लिख दोगे, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट इसी का सेकंड पार्ट जिसमें पूछा जा रहा है what is the what is the universe. Universe किसे कहते हैं, यूनिवर्स की जो डेफिनेशन है, ठीक है, आपको उसकी डेफिनेशन लिखनी है इसके अंदर। तो एटलीस्ट वन, ये तो वन वर्ड में नहीं होगा, वन सेंटेंस में आपको इसका आंसर देना होगा। फर्स्ट वाला तो वन वर्ड में भी दे सकते हो, वन सेंटेंस में भी दे सकते हो, बट जो सेकंड पार्ट है इसमें आपको वन सेंटेंस में आंसर देना होगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका ये थर्ड क्वेश्चन जिसमें आपको पूछा जा रहा है why did early people known as the hunter gatherer. जो अर्ली टाइम के जो लोग थे, जो जो स्टार्टिंग की बात कर रहे हैं, तो उस टाइम उस टाइप के लोग उस टाइम के लोग हंटिंग या गैदरिंग वर्क क्यों कंप्लीट करते थे, ऐसा क्यों करते थे, इसके पीछे आपसे वाई के रूप में क्वेश्चन में रीजन पूछा जा रहा है, तो आप रीजन मेंशन कर दोगे कि उस टाइम लोगों को फूड की नॉलेज नहीं थी, कुकिंग वगैरह नहीं आती थी, ये सारी बातें आप इसके अंदर लिख सकते हो। और उसके बाद नेक्स्ट इसका फोर्थ क्वेश्चन जिसमें आपको पूछा जा रहा है what is known as citadel. Citadel होता क्या है इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है, यानी कि इसकी मीनिंग या फिर डेफिनेशन आप इसके अंदर लिख सकते हैं। नेक्स्ट है इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव का फिफ्थ पार्ट जो है जिसमें आपको पूछा जा रहा है what do you mean by the solar system. Solar system होता क्या है इसके बारे में आपको बताना है। तो बेस्ट वे तो ये है कि पहले आप ये मीनिंग या डेफिनेशन लिख दें और उसके बाद एग्जाम्पल के रूप में इसे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। हाँ, अगर क्वेश्चन ज्यादा स्कोर का होता है यानी कि वन मार्क्स के ज्यादा का होता तो आप ड्राइंग करके भी दिखा सकते थे। यानी कि अगर यही क्वेश्चन सेम क्वेश्चन अगर फोर मार्क्स का या थ्री मार्क्स का होता तो आप लोग क्या कर सकते थे, मीनिंग डेफिनेशन के अलावा एक रफ डायग्राम भी बना के दे सकते थे। बट वन मार्क्स में आप सिंपल डेफिनेशन भी लिख देंगे तो आपको पूरे कंप्लीट मार्क्स मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो। अब सिक्स में आपसे बोला जा रहा है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, कि आपको एनी थ्री बोला जा रहा है, यानी कि यहाँ पे आपको फोर क्वेश्चन दे, देखने को मिल रहा होगा स्क्रीन पर, बट आपको सारे क्वेश्चन यहाँ पे नहीं करना, एनी थ्री यानी कि कोई भी इजी आपको जो थ्री क्वेश्चंस लगते हैं आप उसे करेंगे, वन क्वेश्चन आप स्किप कर देंगे। वो इसलिए कि थ्री क्वेश्चन का मतलब ये है कि हर क्वेश्चन थ्री थ्री मार्क्स के हैं, टोटल आपका या नाइन मार्क्स ही मिलेंगे। चाहे आप थ्री से ज्यादा भी कर लोगे तब भी आपको थ्री क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही मार्क्स मिलेंगे। तो बेटर ये है कि जो भी बेस्ट आंसर आप दे सकते हो उसके आंसर आपको यहाँ देने हैं। तो इसका फर्स्ट पार्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो फर्स्ट पार्ट है जिसमें पूछा जा रहा है विच वे समीर एक is different from Sameer B two दो, समीर एक और समीर दो के बीच में क्या डिफरेंसेस है, आपको डिफरेंस बताने। देखो ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स का है तो एटलीस्ट थ्री डिफरेंस आप इसके अंदर जरूर बताना, यानी कि तीनों डिफरेंस के हिसाब से वन वन मार्क्स बोलूं अगर मैं तो थ्री मार्क्स आपको मिल जाए। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है इसके अंदर जिसमें पूछा जा रहा है why is the earth called a unique planet. हमारा जो प्लानिट है अर्थ, वो उसे यूनिक प्लानिट क्यों बोला जाता है ये आपको बताना है। तो आपको इसके पीछे रीजंस आपको मेंशन करना है। तो मेरी एडवाइस तो ये है बच्चों कि अगर ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स का है तो आप लोग क्या करोगे, एटलीस्ट थ्री रीजन जरूर लिखोगे, कि थ्री रीजन लिखोगे तब जाके आपको पूरे थ्री मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। कलर के हिसाब से, फार्मिंग के हिसाब से, वाटर के हिसाब से, या जो भी आपको रीजन लगता है कि इसकी वजह से हमारी कंट्री सॉरी हमारे प्लानिट को यूनिक प्लानिट बोला जाता है, वो आप बता दोगे। थ्री रीजन जरूर मेंशन करना।
उसके बाद नेक्स्ट है who do why do people who grow crops have to stay in the same place for the long time. अच्छा, क्वेश्चन ये फार्मिंग से रिलेटेड है कि जो लोग फार्मिंग वगैरह करते हैं, क्रॉप वगैरह ग्रो करते हैं, उसे काफी टाइम तक के लिए उसी एरिया में, यानी कि जहाँ पे उनका खेत है वहां पे उनको क्यों रहना पड़ता है, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो उसके पीछे रीजन बता सकते हो कि सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए भी रीजन हो जाता है, साथ बहुत सारे काम ईजी हो जाते हैं वहाँ पे। तो जो बेनिफिट्स है वहाँ रहने के, वो बेनिफिट के अकॉर्डिंग अपना आंसर लिखोगे और रीजन लिखोगे कि ये रीजन है जिसकी वजह से ये लोग जो है फार्मिंग भी जो क्रॉप वगैरह है उसको एक ही जगह ग्रो ग्रो करते हैं और वहीं वो रुक रह के रहने लग जाते हैं उसको केयर करने के लिए, और बाकी बेनिफिट्स जो भी है उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आप लिख सकते हो। और फाइनली जो इसका फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है write differences difference between the manuscript and inscription. Inscription और मैन्युस्क्रिप्ट के बीच में डिफरेंस आपको बताना है, तो थ्री डिफरेंस आप जरूर बताना है इस क्वेश्चन का अगर आंसर आप लिख रहे हो तो। तो देखो यहाँ पे फोर क्वेश्चन थे, इन फोर में से एनी थ्री करने हैं, तो जो भी आपको इजी लगते हैं वो थ्री क्वेश्चन आप कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, और सेवन क्वेश्चन में भी देखो इसके थ्री पार्ट्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। ये फर्स्ट पार्ट है, इसके बाद ये सेकंड पार्ट है और ये थर्ड पार्ट। और यहाँ पे आपको बोला जा रहा है ब्रैकेट में एनी टू। क्वेश्चन है answer the following question briefly any two. Any two का मतलब है कि आपको सिर्फ दो क्वेश्चन करने, तीनों नहीं करने। और ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, तो आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करना, बड़ा आंसर लिखना ताकि आपको पूरे मार्क्स मिल सके। तो फाइव मार्क्स का मतलब है कम से कम फाइव रीजन या फाइव पॉइंट्स इसके अंदर मेंशन करना। जैसे इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, what are the parallels of the latitude and the Mediterranean of longitude, यानी आपको लैटिट्यूड और लैटिट्यूड और मेडिटेरियन, क्योंकि जो जो उसके लैटिट्यूड के साथ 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 जो पैरेलल लाइंस बनती हैं इनके भी बारे में आपको इसके अंदर लिखना है। तो दोनों की डेफिनेशन बता सकते हो, एग्जांपल बता सकते हो, फिर उनके बारे में जो डिफरेंस वगैरह या कोई और फीचर्स है वो सारी चीजें आप इसके अंदर बना सकते हो। और बेटर ये कि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप डायग्राम बना के दिखाएंगे तो इसके अंदर क्या होगा कि आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। तो डायग्राम जरूर बनाना, मीनिंग वगैरह बताना, दोनों को अच्छे से एक्सप्लेन करना, तब आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट, जिसमें सेकंड क्वेश्चन जिसमें आपको बोला जा रहा है why did the hunter gatherers travel from place to place. अच्छा, जो हंटर गैदर जो जो लोग करते हैं वो वन प्लेस से सेकंड प्लेस पे ट्रेवल क्यों करते हैं, ट्रेवल करने के पीछे आपको रीजन बताना है इसके अंदर। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, तो आप इसको रीजन जरूर अच्छे से बताना। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको बहुत आसानी से इसे अच्छे से एक्सप्लेन करके इसके रीजन वगैरह आप अच्छे से बताएंगे तब जाकर के आपको ये पूरे मार्क्स मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन का थर्ड पार्ट, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है explain the diversity in India. हमारी कंट्री के अंदर जो भी डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है उस डाइवर्सिटी के बारे में आपको बताना है कि क्या क्या एक डिफरेंट डिफरेंट चीजें आपको कल्चर में, फूड हैबिट में, क्लोथ वगैरह में और बहुत सारी चीजों में डिफरेंसेस दिखते हैं, उसके बारे में आपको डिटेल में बताना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका फाइव मार्क्स का है, यानी कि इसको पूरा एक्सप्लेन करके अच्छे से आप आंसर दोगे। बेटर ये कि इसमें इंडिया का मैप बना दो, हर कंट्री कंट्री के अंदर जितने स्टेट्स हैं स्टेट्स के कल्चर के बारे में आप अच्छे से बताओ। यानी कि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन तो फाइव पॉइंट्स अच्छे से लिखो, 5 डिफरेंट चीज़ के ऊपर, क्लोथ के ऊपर लिख सकते हो, फूड के ऊपर लिख सकते हो, ज्योग्राफी लोकेशन के ऊपर लिख सकते हो, हिस्ट्री के ऊपर लिख सकते हो, ठीक है। और उनके बाद आज के मॉडर्न, मॉडर्न टाइम पे कैसे अलग अलग जगह पे अलग अलग चीज़ें, उन सब चीज़ों के ऊपर, लैंग्वेज के ऊपर लिख सकते हो और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में 5 पॉइंट्स आपको उनको एक्सप्लेन करना अच्छे से, और तब जाके आपको ये पूरे के पूरे 5 मार्क्स मिल जाएंगे। देखो यहाँ 3 पार्ट्स है, लेकिन आपको 3 पार्ट्स नहीं करना है, ओनली 2 पार्ट्स करना है। तो जो भी आपको सबसे बेस्ट आंसर आप जिसका दे सकते हो उस वाले चीज़ को 2 पार्ट को आप अटेम्प्ट करना। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन जो आपके इस Question Paper पे होगा वो मैप बेस्ड क्वेश्चन होगा, जो कि आप ये देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 8, जिसमें आपको बोला जा रहा है ये 3 प्लेस है, केरला, भीमबेटका और उसके बाद नेक्स्ट दिल्ली। इन तीनों प्लेस को आपको इंडिया के मैप के अंदर प्लेस करना है। तो दिल्ली में जैसे आप लोग रहते हैं, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, तो दिल्ली को फिल करना बहुत आसान है, ये तो दिल्ली की लोकेशन हो गया, ठीक है। केरला की बात करें तो भी ये आपका जो प्लेस दिख रहा है यहाँ पे, ये पूरा पोर्शन क्या है, केरला है, तो ये आप केरला बता सकते हैं। उसके बाद जो भीमबेटका है जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है, तो ये आप कह सकते हो ये भीमबेटका ये वाला एरिया हो जाता है। तो आपको क्या करना क्या है कि जो भी मैप आपको एग्जाम में मिलेगा उस मैप में अपना नेम, क्लास, रोल नंबर, जो भी इंफॉर्मेशन है उसे फिल करने के बाद क्वेश्चन, अपना क्वेश्चन जो भी है उसका सॉल्यूशन नंबर 8 लिखोगे और जो भी प्लेस आपको बोला जा रहा है लोकेट करने के लिए आप लोकेट कर दोगे। तो इस टाइप का आपका 40 मार्क्स का PT 1 का एग्जाम होने वाला है। Question Paper इस टाइप का आ सकता है जिसकी आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना है, ताकि एग्जाम में अगर इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपके आए तो आप अच्छे से आंसर दे सको। लेकिन ये जब होगा जब आप घर बैठ के अच्छे से प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर करना ताकि मुझे पता लगे कि हाँ वीडियो आपको पसंद आ रही है और आपके दूसरे फ्रेंड्स के रिकमेंडेशन में ये वीडियो आ जाए, ठीक है। चैनल पे नए हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। कोई डाउट हो, कुछ पूछना है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है, कोई तो कोई कंफ्यूजन रह जाता है आपको, तो आप Instagram पे मुझे फॉलो कर लीजिए। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां पर्सनली मुझे फॉलो करके आप अपने डाउट्स वगैरह मैसेज में पूछ सकते हो। तो thanks for watching, bye bye, all the best for your exam.